Using the properties of determinant prove that alpha, beta, gamma, alpha square, beta square, gamma square, alpha plus gamma, gamma plus alpha, alpha plus beta is equal to alpha minus beta into beta minus gamma into gamma minus alpha into alpha plus beta plus gamma. तो यहां जो हमारे को left side में जो determinant दे रखा है वो जो है हम एक बार फिर से इसको लिख देंगे और फिर इसके हम columns को एक दूसरे में से subtract करके इसको simple करके solve करेंगे तो यहां जो है पहले determinant को जैसा बताया लिखा जाएगा और फिर जो है इसको आगे columns को एक दूसरे से subtract करके solve कर तो पहले जो है हम यहां apply करेंगे कि column 2 जो है उसमें से column 1 को subtract करना है यानि कि c2 की जगा c2 minus c1 लिखना है तो और c3 की जगा जो है c3 minus c1 लिखना है तो इस तरह से हमारा determinant जो है वो change होके बन जाएगा वो इस तरह से लिखा जाएगा यह जो है determinant हो गया पहले वाला column तो as it is हम लिख देंगे alpha, alpha square, beta plus gamma तो इसका लिख दिया और फिर जो है second column में से first को subtract रहेंगे तो यह हो गया beta minus alpha और फिर यह हो गया beta square minus alpha square और फिर जो है गामा प्लस alpha में से beta plus gamma subtract रहेंगे तो गामा तो cancel हो जाएगा और alpha minus beta में प्लस गामा सब्ट्रेक्ट करेंगे तो बीटा से beta cancel हो जाएगा और alpha minus beta हमारे पास alpha minus gamma हमारे बच जाएगे तो अब आप देख रहे होंगे कि जो second column है अगर उसके factor किये जाएं जो squares वाले हैं और third वाले के तो उसमें से जो है कुछ common निकल सकता है तो इसको जो है हम पहले factor करेंगे x square minus y square वाले method से तो beta square minus alpha square जो है वो हो जाएगा बीटा minus alpha इंटु में beta plus alpha और ये जो है दूसरे वाले में जो है मतलब third column का जो दूसरा element है वो हो जाएगा gamma minus alpha इंटु में gamma plus alpha तो ये इस तरह से आया तो ये alpha minus gamma इदर लिखा अब आप देख रहे होंगे कि first वाले column में से हम जो है alpha minus beta common निकाल सकते हैं और जो आपका third वाला column है उसमें से gamma minus alpha common निकाला जा सकता है तो यहाँ पर जो है हम alpha minus beta निकालेंगे second वाले column में से और third वाले column में से gamma minus alpha common निकालेंगे तो इसको यहाँ पर जो लिख दिया कि common इनको निकाला गया पहला alpha minus beta c2 में से और alpha जो है यहाँ c1 जो है कि जगा c2 और c2 कि जगा c3 पढ़िएगा c3 में से निकालेंगे तो c2 और c3 में से जो है हमने इनको common निकाला तो अब जो है हमारा जो determinant है वो इस तरह से change हो जाएगा कि अब alpha minus beta अपने बार निकाल लिया फिर यह gamma minus alpha यह भी बार निकाल लेंगे तो हमारे पास बचा first वाला column तो as it is आ जाएगा और second वाले column को जो है उस में से हमने क्योंकि alpha minus beta को में लिया यह beta minus alpha है तो यहाँ पर minus का one आएगा और तो first element हुआ फरst second column का minus one और दूसरे में से alpha minus beta निकाल लेंगे तो minus के alpha plus beta जो है minus alpha minus beta बचेंगे और फिर alpha minus beta common निकाला तो बनाया फिर जो है क्योंकि हमने gamma minus alpha लिया तो पहला element बनाएगा दूसरा जो है gamma plus alpha और तीसरा जो है minus का बनाएगा क्योंकि gamma minus alpha निकाला है और यह alpha minus gamma है तो यहाँ जो है अब हमारे को क्या करना ह कि अब इसको simple करके जो है किसी थरह से किसी row या column में दो 0 बनाने है तो r1 जो है उसकी जगा हम r1 प्लस r 3 कर देंगे तो रहने के row 1 में जो है row 3 जो है add कर देंगे तो हमारे पास जो है एक और factor alpha प्लस beta प्लस gamma हमारे पास आ जाता है तो यहाँ पर जो है देखिए यह आया alpha प्लस beta प्लस gamma फस्ट element में फस्ट element row 1 वाले में row 3 का जोडने पर और यह minus 1 में 1 जोडेंगे तो 0 हो जाएगा और 1 में minus 1 जोडेंगे तो 0 हो जाएगा इस तरह यह हो गया alpha square यहाँ हो गया minus यह हो गया alpha minus beta और यह हो गया gamma plus alpha और यहाँ पर हुआ beta plus gamma बीटा plus gamma हो गया और यह हो गया आपका 1 और यहाँ हुआ minus के 1 तो यह इस तरह से हो गया अब जो है आप इसमें क्या कर सकते हैं कि इसमें से आप जो है अब इसको expand करेंगे first row के along क्योंकि उसमें 2 0 आपके पास आचुके हैं तो अब आप इसके first row के along इसको expand करेंगे तो यहाँ पर जो है हमारे पास हो गया determinant alpha minus beta और gamma minus alpha और साथ ही alpha plus beta plus gamma यह जो है लिख देंगे और जो है हमारे पास जो इसका cofactor रहेगा alpha plus beta plus gamma का वो 2 by 2 का ही इस तरह से आएगा कि आप minus alpha minus beta gamma plus alpha और 1 minus 1 तो इसको simplify करेंगे तो minus alpha को minus 1 से करेंगे plusTHE A corpora minus beta को plus 1 से करेंगे plusahaheta और इसे तरह 1 से gamma को करेंगे minus gamma और minus के alpha मारे पास आते हैं तो इसमें alpha से alpha Cancel हो गया तो beta minus gamma Čत जो है एक factor आ गया तो इस तरह से ilpha माइनस बीटा बीटा मानस गामा गामा माइनस ऐलफा हमारे पहले से हैं और अलफा प्लस बीटा प्लस गामा भी है तो इस तरह से हमारे को राइट अट साइड मिल गई उम्मीद आपको ये question समय में आ गया गया इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए मेरे टैनल दमैस गुरुदेव को सब्सक्राइब करें और बेल एकन जो दवादे धन्यवाद